ये प्रश्न शुभाशीष मुखर्जी की ओर से है और वे कहते हैं, मैं काले जादू का सच जानना चाहता हूँ। मेरे कुछ मित्र जो बंगाली नहीं हैं, उनका मानना है कि काले जादू का जन्म पश्चिम बंगाल में हुआ था। ये बात कितनी सच है?
ये बड़ा ही बंगाली सवाल है।
The truth, <laughs>
वे ये नहीं पूछ रहे कि काले जादू का सच क्या है, वे पूछ रहे हैं कि इसकी शुरुआत पश्चिम बंगाल में हुई थी या नहीं। केरल के लोग मानते हैं कि यह केरल से आया है। दोनों जगह के लोग कुछ एक जैसे हैं, दोनों मछली बहुत खाते हैं। तो इस देश में एक समय था
as you have,
जब एक फैमिली डॉक्टर की तरह एक भूत प्रेत डॉक्टर भी होता था। लगभग हर परिवार इन चीजों के बारे में किसी से सलाह लेता था, क्योंकि ये विद्याएं इतनी ज्यादा फैली हुई थीं। क्या इसकी शुरुआत बंगाल में हुई थी या इसकी शुरुआत केरल में हुई थी? नहीं, मुझे लगता है कि आज केरल और बंगाल में सबसे ज्यादा बचा हुआ है। अन्य जगहों पर यह थोड़ा मिट गया है। मूल रूप से आप तंत्र विद्या की बात कर रहे हैं।
occult is a certain technology.
तंत्र विद्या अपनी ऊर्जा के इस्तेमाल से खास असर पैदा करने की एक विशेष तकनीक है, पर दुर्भाग्य से इसके बारे में बुरी बातें बहुत ज्यादा फैल गई हैं, क्योंकि बुरी चीजों की मांग ज्यादा थी, इसलिए लोगों ने इसका अच्छे से ज्यादा बुरा इस्तेमाल किया। इसके अच्छे प्रयोग भी होते हैं। ये किसी भी अन्य तकनीक की तरह है,
You can either use it positively or negatively.
आप इसका अच्छा या बुरा इस्तेमाल कर सकते हैं। दुर्भाग्य से बुरा इस्तेमाल अच्छे इस्तेमाल से बहुत ज्यादा होने लगा, तो लोगों को लगता है तंत्र विद्या मतलब कुछ बुरा होता है। नहीं, दुर्भाग्य से इसका बुरा इस्तेमाल होने लगा है।
It could also be used in a positive manner.
इसके अच्छे प्रयोग भी होते हैं। अच्छे प्रयोगों से मेरा मतलब है आप इससे जीवन रूपांतरित कर सकते हैं, आप लोगों की सेहत सुधार सकते हैं, उन्हें मानसिक परेशानी से मुक्त कर सकते हैं। बहुत सी चीजें की जा सकती हैं, पर बुरी चीजों की मांग ज्यादा होने की वजह से इसका इस्तेमाल हो रहा है, इसलिए इसकी बुरी छवि बन गई है। तंत्र विद्या ऐसी होती है, देखिए अभी आप सभी के पास फोन है। मान लीजिए 100 साल पहले आपके पास एक फोन होता, सेलफोन होता, तो आप तंत्र विद्या जानने का दावा कर सकते थे, क्योंकि आप फोन निकालकर किसी से अमेरिका में बात कर पाते, सब हू कांपने लगते, ठीक है, हाँ या ना? तो तंत्र विद्या बस एक तकनीक है। आप अपनी ऊर्जा का प्रयोग करके किसी को संदेश भेज सकते हैं। लेकिन जैसे जैसे आधुनिक तकनीक ज्यादा से ज्यादा सूक्ष्म हो रही है, तंत्र की जरूरत कम हो रही है, काफी तेजी से कम हो रही है, क्योंकि बहुत सी चीजें जो हम तंत्र विद्या के माध्यम से करते थे आज बिना उसके हो जाती है। आप व्हाट्सएप पे एक संदेश भेज सकते हैं। अब आपको यहां बैठकर किसी को संदेश भेजने के लिए फोकस करने की जरूरत नहीं है। पहले ऐसा करने में बहुत ज्यादा समय और ऊर्जा लगती थी, अब संदेश चला जाता है। तो संदेश भेजने के काम में अब तंत्र की बिल्कुल जरूरत नहीं है, वरना तंत्र का मुख्य उपयोग एक अलग तरीके से संदेश भेजने के लिए होता था। आपने टेलीपैथी या टेलीकाइनेटिक्स और अन्य चीज़ों के बारे में सुना होगा, जिनमें कुछ दूरी से चीज़ें की जाती हैं, पर आज वे सभी चीज़ें सामान्य तकनीकों से हो जाती है।
And regular technology,
तो तंत्र या तंत्र की ज़रूरत कम हो रही है, ज़रूरत बस कम होती जा रही है और शायद तंत्र विद्या की कई ज़रूरतें खत्म हो जाएंगी। कुछ चीज़ें हैं जो आप कर सकते हैं, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर हम ऐसा समाज बनाएं कि आपको जो भी चीज़ दी जाए उसका आप एक अच्छा उपयोग करें, तो तंत्र एक ज़बरदस्त संभावना हो सकता है, जैसे तकनीक एक ज़बरदस्त संभावना हो सकती है। जैसा मैंने पहले कहा, ज़्यादातर तकनीक का इस्तेमाल हथियार, बम, न्यूक्लियर बम और ज़्यादा से ज़्यादा विनाशकारी चीज़ें बनाने के लिए हो रहा है। उस तकनीक का इस्तेमाल कहीं और हो सकता था, पूरी तरह सकारात्मक चीज़ें की जा सकती थीं, पर ऐसा नहीं हुआ क्योंकि मांग बुरी चीज़ों की है। तंत्र के साथ भी यही हुआ। आपके मुखर्जी मित्र,
<laughs> well, I think
मैंने ऐसा सुना है कि तंत्र विद्या में
tops.
Kerala आज भी सबसे आगे है, उसके बाद पश्चिम बंगाल है और फिर कुछ उत्तर पूर्वी राज्य हैं, लेकिन वहां की तंत्र विद्या काफी बुनियादी है। केरल की तंत्र विद्या काफी जटिल है। आप उत्तरी अमेरिका के कबीलों में भी तंत्र विद्या की काफी मौजूदगी पाएंगे, लेकिन बहुत बुनियादी तंत्र विद्या, मुख्य रूप से संदेश भेजने के लिए। पर अब उन सभी के पास स्मार्टफोन है, इसलिए इसकी जरूरत घट रही है। मुझे लगता है कि एक समय था जब कश्मीर में काफी तंत्र विद्या थी। बंगाल, केरल, उत्तर पूर्व और आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के कुछ भाग, लेकिन आजकल धंधा मंदा है।